C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा एक की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी।
अध्याय दो, दादा दादी, पृष्ठ संख्या आठ, आनंदमयी कविता। यहाँ एक चित्र दिया गया है जिसमें दादाजी और दादी जी हैं और साथ में दो छोटे बच्चे भी हैं।
एक हमारे दादाजी हैं, एक हमारी दादी। दोनों ही पहना करते हैं बिल्कुल भूरी खादी। दादी गाना गाया करती, दादाजी मुस्काते। कभी-कभी दादाजी भी कोई गाना गाते।
श्री प्रसाद, एक। इस कविता में दादा और दादी की जगह नाना और नानी कहकर कविता को फिर से गाइए।
शिक्षण संकेत।
हाव भाव सहित कविता पाठ करते हुए बच्चों को अभिनय के लिए भी प्रोत्साहित करें। पृष्ठ संख्या नौ, झटपट कहिए।
अप्पू के अप्पा अप्पम लेने अनोखे अनंत नगर आए।
यहाँ एक व्यक्ति रास्ते पर जा रहा है।
घर घर घड़ी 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 घूमती।
यहाँ एक घड़ी का चित्र दिखाया गया है।
शब्दों का खेल।
एक, अप्पू, अप्पा, अप्पम की तरह अ की जगह म, न, द की ध्वनि से शब्द बनाकर सुनाइए।
दो, शब्दों को सुनकर उनमें आई ध्वनियों की संख्या बताइए। दादा, दादी, नानी, नाना, मामा, मामी, दनादन, अपना, अनार, नमन।
तीन, बोल मेरी मछली कितना पानी। यहाँ एक चित्र है जिसमें कुछ मछलियाँ दिखाई गई हैं।
नीचे दिए हुए चित्र को देखकर मछलियों की संख्या बताइए। शिक्षण संकेत।
बच्चों के साथ मिलकर शब्दों का खेल खेलें।
नए-नए सार्थक, निरर्थक शब्द बनवाएँ।
दादा शब्द में दो अक्षर हैं।
इसी तरह शेष शब्दों में अक्षरों या ध्वनियों की संख्या पूछें।
बच्चों से मछलियों की संख्या लिखवाएँ। पृष्ठ संख्या दस।
आओ सुने।
एक, अपना, अनार।
इन शब्दों में पहली ध्वनि कौन सी है?
दो, जिन शब्दों की पहली ध्वनि अ है, उनके आगे सही का चिन्ह लगाइए।
अनार,
अमरूद,
अदरक,
माँ,
दादा।
घर।
खोजें, जानें।
दादा दादी और नाना नानी कविताओं को अपने परिवार के किसी सदस्य को सुनाएँ। उनसे परिवार और घर से जुड़ी कोई कविता या कहानी पूछें और सुनाने के लिए कहें। शिक्षण संकेत। हो सकता है कि सभी बच्चे यह कार्य करके न ला पाएँ। जो भी बच्चे ला पाएँ, उन्हें अपना कार्य कक्षा में साझा करने को कहें, ताकि सभी बच्चे आनंद ले सकें। बच्चों को उनकी अपनी भाषा में गीत या कविता सुनने सुनाने को प्रोत्साहित करें।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा एक की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी। वाचन स्वर असर नवाज़ उस्मानी और सुम्बुल शकील। तकनीकी निर्देशन बटी लैंग लिंगदोह। ध्वन्यांकन मयंक कुमार। निर्माण सहायक तनु गुप्ता। निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.